नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? मैं chef Rajesh, desi chef little kitchen से। दोस्तों, सर्दियों का मौसम है और भरपूर सब्जियां बाजार में आई हुई हैं, तो मौसम का कि इस मेवे का फ़ायदा क्यों ना उठाया जाए। तो दोस्तों, जो चीज़ मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ वो मैं शेयर करने जा रहा हूँ अपना वेजिटेबल सूप के लिए तैयारी किया जाने वाला स्टॉक की। वो भी मैं बनाने जा रहा हूँ लगभग मिला जुला के कुछ नॉर्मल और कुछ ऐसी चीज़ों से जिसको कि हम यूजली फेंक देते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, हम मेथी लेके आते हैं, मेथी के पत्ते लेने के बाद में मेथी के डंठल या उसके स्टेम्स को हम फेंक देते हैं। इसी तरह ब्रोकली स्टेम हो गया, गोभी स्टेम हो गया, उसके अलावा ये ब्रोकली के साइड से जो ये डंठल निकलते हैं ये हो गया। इसके अलावा पालक के जो स्टेम्स के नीचे की जो डंडियाँ निकलती हैं वो हो गई। इन सब चीज़ों को मिला के मैं आज आपके साथ शेयर करने चाह रहा हूँ वेजिटेबल स्टॉक, जिसको मैं बना के रख लेता हूँ और फिर एक दो दिन या जब भी मेरे को ज़रूरत पड़ती है उस स्टॉक के बेस की प्यूरी को यूज़ करते हुए मैं झटपट परिवार के लिए गर्मा गर्म स्वाद भरपूर पौष्टिक सूप बना लेता हूँ। तो इसके लिए जैसे कि मैंने दिखाया, ये मैंने मेथी के डंडियाँ ली हैं, तेज पत्ते लिए हैं, अदरक लिया है, लहसुन लिया है, हरी मिर्च ली है, ब्रोकली और गोभी के डंठल और उसके साइड के जो डंडियाँ हैं वो ली हैं, पालक के स्टेम ले लिए हैं और मैंने ले लिए हैं प्याज, आलू, चुकंदर, गाजर और ये टमाटर तो आप देख ही रहे हैं। तो बेसिकली ये कुल मिला के एक वेजिटेबल स्टॉक तो रहेगा, परंतु इसके अंदर में कलर ओवर पावर करेगा सिर्फ टमाटर का। और इसके साथ में मसालों के अंदर में मैं डालूंगा दालचीनी, काली मिर्च, लौंग और बड़ी इलायची, साथ में थोड़ा सा नमक डालूंगा और इन सब चीज़ों को अच्छे से धो के मैं कुकर में चार से पाँच सीटी दे दूंगा और उसके बाद जब उनको उसी की हीट में छोड़ के ठंडा होने दूंगा। और जब ये ठंडा हो जाएगा तो डेफिनेटली मैं उन सबको प्यूरी करके स्टेन कर लूँगा। वो सब चीज़ें भी मैं आपके साथ में स्टेप बाय स्टेप जैसे जैसे मैं प्रोसेस करता चला जाऊँगा आपके साथ में वीडियो में शेयर करता चला जाऊँगा। तो मेरे वीडियो को अंत तक देखिए, बने रहिए मेरे वीडियो के साथ में। और मैं वीडियो के शुरू में ही बोल रहा हूँ, अभी तक जिन भी सब्सक्राइबर ने मेरे को सब्सक्राइब किया है उनके लिए मेरा बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद, बहुत थैंक यू। और मेरी सबसे यही रिक्वेस्ट है, please share my video with your friends and family.
Press the like button for my motivation and bell icon for my videos notification, ताकि मैं जब जब वीडियो डालूं आपको उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो please show your love towards my channel. Now मैं शुरू करने जा रहा हूँ अपना ये स्टॉक। तो इसके लिए इन सब चीज़ों को मैं एक बार वॉश कर लूँगा और उसके बाद में इनको मैं नेक्स्ट कुकर में डाल के इनको मैं चार से पाँच प्रेशर विसल दे दूँगा। तो बस मैं यूँ गया और यूँ आया। तो लीजिए दोस्तों, ये आलू, गाजर और ये ब्रोकली और गोभी के जो स्टेम थे इनको मैंने धो के काट लिया है, रैंडम ही काट लिया है। और मैंने टमाटर भी बस रैंडम एक बटा दो ही कर दिए हैं। और साथ में ये जो अदरक लहसुन है इनको मैं अदरक को थोड़ा सा बारीक काटूंगा ताकि पीसने में ये तंग ना करे। और ये तेज पत्ता वगैरह है और प्याज भी मैंने दो तीन प्याज ले लिए, इनको भी मैं एक बटा दो ही काट लिया। तो और बाकी जो पालक और मेथी के जो स्टेम थे उनको भी मैंने अच्छे से धो लिए। अब मैं शुरू करने जा रहा हूँ इनको प्यूरी के लिए सबको एक जगह इकट्ठा करना। तो लीजिए दोस्तों, सबसे पहले मैंने, ये कोई ज़रूरी नहीं कि पहले क्या डालना है, जो भी है आप सबको डालते चले जाइए। ये प्याज डाल दिए, ये गए मेरे टमाटर, और अब ये गया मेरा लहसुन, हरी मिर्च, तेज पत्ता, बस एक छोटी सी डंडी दालचीनी, दस से बारह काली मिर्च, ये चार पांच लौंग। ये मैं यहाँ पर सिर्फ अभी एक चम्मच नमक डाल रहा हूँ और मैं डाल रहा हूँ ये आधा चम्मच हल्दी, बहुत गुणकारी होती है। और अब ये आलू, अदरक, स्टेम्स, गाजर, चुकंदर, ये भी सब इसमें डालने जा रहा हूँ। ये देखिए, अभी तक थोड़ा थोड़ा सामान करते करते भी ये मेरा आधे कुकर तक पहुँच गया है। और अब मैं डालने जा रहा हूँ मेथी पालक के स्टेम। और अब अब मैं डालूँगा इसमें ये पानी, बस उतना ही जिसमें ये सब्जियां बस लगभग थोड़ा सा डूब जाएं। ज़्यादा पानी नहीं डालना है, पर बहुत कम भी नहीं डालना है, ताकि जब हम प्यूरी बनाएं तो एटलीस्ट प्रॉपर प्यूरी बने, स्टॉक ना बने। तो लीजिए दोस्तों, ये मेरा स्टॉक जिसकी मैं प्यूरी बनाने जा रहा हूँ सारी वेजिटेबल का लेफ्ट ओवर का, ये बस अब तैयार है। बस इसको मैं अब प्रेशर लगाने जा रहा हूँ।
और जैसे ही ये प्रेशर लग के तैयार होता है मैं आपसे मिलता हूँ। ज़्यादा नहीं, चार से पाँच सीटियाँ ही देनी है, उसी में ये अच्छे से गल जाएगा। और उसके बाद इसको इसी की हीट में ठंडा होने देना है, तुरंत सीटी नहीं खोलनी है, क्योंकि जब हमने इसकी प्यूरी बनानी है तभी भी हमें ठंडा ही करना है। तो बस ये थी मेरी आज की टिप कि इसको ठंडा इसी की आंच में होने दीजिएगा जब अपना प्रेशर ख़त्म हो जाए, और फिर उसके बाद में इसको मिक्सी के अंदर में प्यूरी बना के स्टेन कर लेना है। तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा वीडियो में, बने रहिए मेरे साथ। बस मैं यूं गया और यूं आया। तो लीजिए कुकर चढ़ गया अपने मुकाम तक पहुंचने के लिए। तो लीजिए दोस्तों, ये जो मैंने सूप स्टॉक की प्यूरी के लिए जो सब्जियां मैंने बॉईल करी थी वो अब अच्छे से उबल गई हैं और कुकर का प्रेशर भी अपने आप ही ख़त्म हुआ है, परंतु अभी भी ये बहुत गर्म है। इनको मैं इसी में ठंडा होने दूंगा और फिर इसको थोड़ा-थोड़ा करके मैं मिक्सी में पीस के इसको मैं छान लूँगा। तो बस बने रहिए मेरे साथ, मिलता हूँ। बस मैं यूँ गया और यूँ आया। तो प्यूरी अब बिल्कुल ठंडी हो गई है, ऑलमोस्ट है तो थोड़ा सा ल्यूकवार्म, बट जितनी ठंडी होनी चाहिए थी उतनी ठंडी हो गई है। बस अब इसको मैं धीरे-धीरे मिक्सी में थोड़ा-थोड़ा करके ग्राइंड करके स्टेन करता हूँ। बस मैं यूँ गया और यूँ आया। ये देखिए, ये थोड़ा-थोड़ा करके इसको मैं मिक्सी में ग्राइंड कर लूँगा और फिर इसको मैं स्टेन कर लूँगा। तो लीजिए दोस्तों, ये मेरी सारी के सारी प्यूरी अच्छे से बन भी गई है और छन भी गई है। और ये देखिए, ये कितनी गाढ़ी बनी है, यानी कि अगर मैं सूप बनाऊं तो मेरे को उसमें बर्मनी या रूम मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस वेजिटेबल प्यूरी को मैं सब्जियों में, सॉस में भी यूज़ कर जाऊंगा। तो जैसे जैसे मैं इन बेसिक चीज़ों, इस बेसिक प्यूरी को अलग-अलग चीज़ों में जब जब प्रयोग में लाऊंगा तो उसकी वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों, आप भी मौसम का और मौके का और जो सामान हम जिसको फेंक देते हैं उसको फेंकने की बजाय उसको यूटिलाइज़ कीजिए, यूज़ कीजिए। और इतनी महंगाई के टाइम में अगर दो पैसे बचते हैं और उसी से हमारे को एक ताकतवर तासीर वाली प्रॉपर्टी वाली चीज़ मिल जाती है तो हमको उसको कभी भी ज़ाया या वेस्ट नहीं जाने देना चाहिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलूंगा कल नए वीडियो, नई रेसिपी, नई टिप और ट्रिक के साथ में। Chef Rajesh from DesiChefslittleKitchen से। आप इसी तरह स्वस्थ रहें और सर्दी से भी बचे रहें। तो गर्मा गर्म सूप पीजिए और मौज मनाइए। आपका दिन शुभ हो।